Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 19 अक्टूबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। सेशन की शुरुआत हमेशा की तरह क्वेश्चन ऑफ the day से करते हैं। पूछ रहे हैं कि हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है? What is the position of India in the global hunger index released lately? Options हैं 56, 101, 105 या फिर 112। तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह के क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Who was recently inducted into the ICC Hall of Fame along with Alastair Cook and AB de Villiers? हाल ही में एलिस्टर कुक और AB de Villiers के साथ आईसीसी हॉल ऑफ फेम में किसे शामिल किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है नीतू डेविड। आपको जानना चाहिए कि former Indian left arm spinner Neetu David, इन्हें आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। इन्हीं के साथ इंग्लैंड के एलिस्टर कुक और south African AB de Villiers को भी शामिल किया गया है। इस तरह से नीतू डेविड केवल दूसरी फीमेल क्रिकेटर बन जाती हैं भारत से जिन्हें आईसीसी हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट किया गया है। आपको बता दें 2023 में डायना एडुल्जी, इन्हें भी हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट किया गया था और ये पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बनी थी। कानपुर की हैं नीतू डेविड और जो इंडियन वुमेंस टीम की जो सिलेक्शन कमेटी है उसकी चेयरपर्सन भी हैं और सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर रही हैं भारत के लिए वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में 141 के साथ और फर्स्ट फीमेल प्लेयर है हमारे देश से जिन्होंने 50 ओवर गेम में 100 विकेट्स लिए हैं। आपको जानना चाहिए जो आईसीसी हॉल ऑफ फेम है इसकी स्टार्टिंग हुई थी जनवरी 2009 में। Current CM of Haryana Nayab Singh Saini is an MLA from which constituency? Haryana के वर्तमान मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी किस वर्त किस निर्वाचन क्षेत्र से विधायक हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है लाडवा। आपको जानना चाहिए कि नायब सिंह सैनी जो कि हरियाणा के चीफ मिनिस्टर की जिन्होंने हाल ही में शपथ ली है पंचकुला में, और इन्हें हरियाणा के गवर्नर बंदारू दत्तात्रेय ने ये शपथ दिलाई है और इनके साथ एक और भी कैबिनेट मिनिस्टर्स ने शपथ ली है। और ये स्वेरिंग स्वेरिंग इन सेरेमनी जो हुई है, इनकी शपथ ग्रहण समारोह, ये वाल्मीकि जयंती के दिन हुई है। एक प्रोमिनेंट ओबीसी लीडर हैं हरियाणा से और दूसरी बार सीएम बन रहे हैं और मनोहर लाल खट्टर को इन्होंने रिप्लेस किया था इस साल की शुरुआत में। आपको बता दें ये कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट की लाडवा असेंबली सीट से आते हैं।
और आपको ये भी जानना चाहिए कि हरियाणा में बीजेपी तीसरी बार सरकार बनाई है और 90 मेंबर की असेंबली है हरियाणा में, 48 सीट्स इन्होंने जीती है, फिर कांग्रेस ने जीती 37 सीट्स। आर्टिकल 164 ये कहता है कि जो टोटल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स हैं including chief minister council of ministers में, ये 15% से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। 15% किसके? जो टोटल मेंबर्स होते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली के, उससे। देखिए जो बैंक के एग्ज़ाम है आपके, उसमें भी पॉलिटी का कोई ना क्वेश्चन वो डाल ले रहे हैं, ठीक है। तो जो ये सामने सामने इस तरह के फैक्ट्स आते हैं, इन्हें आप याद रखा करें। तो इस तरह से जो मिनिमम स्ट्रेंथ होती है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की किसी स्टेट में, वो बारह होनी चाहिए मिनिमम और मैक्सिमम पंद्रह तक जा सकती है। Who took oath as the first Chief Minister of the Union Territory of Jammu and Kashmir? केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पहले मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? सही आंसर ऑप्शन है उमर अब्दुल्ला। देखिए नेशनल कॉन्फ्रेंस के हैं उमर अब्दुल्ला, एमएलए हैं बुदगांव से, और ये फर्स्ट चीफ मिनिस्टर बने हैं Union Territory of Jammu and Kashmir के। इन्हीं की पार्टी के एमएलए सुरिंदर सिंह चौधरी एक डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाए गए हैं। इनका शपथ ग्रहण समारोह शेरे कश्मीर इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर जो कि श्रीनगर में है, डल लेक के पास, यहाँ पर हुआ है। और इनको ओथ दिलाई गई है जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के द्वारा। साथ ही पांच नए मिनिस्टर्स ने भी शपथ ली है। उमर अब्दुल्ला दूसरी बार चीफ मिनिस्टर बने हैं और पहली बार बन रहे हैं जब आर्टिकल 370 स्क्रैप कर दिया गया है जम्मू कश्मीर में, उसके बाद से, और ये यूनियन टेरिटरी बन गया 2019 में, ठीक है। तो यूनियन टेरिटरी के हिसाब से देखें तो पहले चीफ मिनिस्टर बने हैं और इससे पहले 2009 से 2014 के बीच में भी ये सीएम रह चुके हैं जम्मू कश्मीर के। नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का अलायंस था इस बार इस असेंबली पोल्स में, नब्बे मेंबर की असेंबली थी। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने बयालीस सीट्स जीती, फिर बीजेपी ने उनतीस, फिर कांग्रेस ने केवल छः सीट्स जीती हैं। हालांकि जो कांग्रेस है वो सरकार से बाहर है। What percentage of increase was made in dearness allowance for central government employees and pensioners? केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ते में कितने प्रतिशत की वृद्धि की गई? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है थ्री परसेंट, तीन प्रतिशत। यूनियन गवर्नमेंट यूनियन कैबिनेट ने तीन प्रतिशत की वृद्धि अप्रूव कर दी है डियरनेस अलाउंस यानी कि डीए में सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए। इसी के साथ जो डीए है वो फिफ्टी थ्री परसेंट पर पहुंच गया है। तो एक जुलाई 2024 से इफेक्टिव ये माना जाएगा और जो भी पेंशनर्स हैं उनके लिए डियरनेस रिलीफ दिया गया है, सेम थ्री परसेंट इंक्रीज़ किया गया है, ठीक है। और टोटल फाइनेंशियल बर्डन जो आने वाला है इस रिवीजन के बाद वो नौ हज़ार चार सौ अड़तालीस करोड़ रुपए का आने वाला है एनुअली। उनचास दशमलव एक आठ लाख सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और चौंसठ दशमलव आठ नौ लाख पेंशनर इससे बेनिफिट होंगे।
50% ऑफ बेसिक पेपर सेट है ये और डीए, और इसको 4% से रेज किया गया था मार्च 2024 में। एक्चुअली जो डीए है या फिर डीआर है इसको एडजस्ट किया जाता है दो बार साल में, एक जनवरी को और एक, एक जुलाई को। और all India consumer price index for industrial workers इसके बेसिस पर इसको कैलकुलेट किया जाता है, जिसे लेबर ब्यूरो द्वारा पब्लिश किया जाता है। तो ये महत्वपूर्ण फैक्ट है। Who has been appointed as the national brand ambassador of the Indian Cyber Crime Coordination Centre I4C? भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र का राष्ट्रीय Brand Ambassador किसे नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है रश्मिका मंदाना। एक्टर रश्मिका मंदाना इन नेशनल Brand Ambassador नियुक्त किया गया है Indian cyber crime coordination centre I4C का, जो कि ministry of home affairs government of India का एक इनिशिएटिव है साइबर क्राइम से निपटने के लिए। तो as the ambassador Rashmika will spearhead nationwide cyber awareness campaigns designed to inform the public about cyber crimes including deepfake technology, malicious AI created content, cyberbullying, financial frauds and other online scams. आप जानते होंगे रश्मिका मंदाना भी हाल ही में डीप फेक का शिकार हुई थी। आई फोर सी यानी कि Indian cyber crime coordination centre, इसको मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स द्वारा सेटअप किया गया to provide a framework and ecosystem for law enforcement agencies to deal with cyber crime in coordinated and comprehensive manner. What is the name of India's first airport-based self-powered indoor air quality monitoring facility? Bharat की पहली हवाई अड्डा आधारित स्वसंचालित आंतरिक वायु गुणवत्ता निगरानी सुविधा का नाम क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है पवन चित्र। देखिए जो भी इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं ना, इंडियाज फर्स्ट, वर्ल्ड फर्स्ट, ये काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। इन्हें आप या तो अलग से भी नोट कर सकते हैं हाँ, या फिर इन्हें अपने ध्यान में रखें कि मुझे ये तो ज़रूर पढ़ना है एग्जाम से पहले। Union minister of state for science and technology doctor Jitendra Singh, इन्होंने पवन चित्र को इनोग्रेट किया है, जो कि इंडिया का first airport based self powered indoor air quality monitoring facility है। कहाँ पर किया है? तिरुवनंतपुरम इंटरनेशनल एयरपोर्ट केरल में। और इसमें इंडिजीनियस इंडोर सोलर सेल्स लगे हैं, जिन्हें डेवलप किया है C S I R national institute for interdisciplinary science and technology Thiruvananthapuram के द्वारा। In which city will the country's first Hindi literature museum be established? Bharat का पहला हिंदी साहित्य संग्रहालय किस शहर में स्थापित किया जाएगा? सही आंसर ऑप्शन डी है काशी वाराणसी। देखिए उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट भारत का first Hindi literature museum Kashi Varanasi में स्टैब्लिश करेगा और ये पहला म्यूजियम होगा जो लैंग-, किसी लैंग्वेज को डेडिकेटेड है। इसके लिए 25 करोड़ रुपए भी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने अलॉट किए हैं। All the old manuscripts and books of eminent Hindi scholars will be present in this museum. Uttar Pradesh संबंधित एक और करंट अफेयर आपको जानना चाहिए। इन्होंने एक ऑर्डर इशू किया है, कहा है कि जो भी ओनर्स हैं ऐसे व्हीकल्स के जो 2003 से पहले रजिस्टर हुए हैं उनको 75% टैक्स एग्जाम्पशन दिया जाएगा और जो रजिस्टर हुए हैं 2008 से पहले उन्हें 50% रिबेट दिया जाएगा अगर वो अपने वाहन को स्क्रैप करते हैं।
The order states diesel vehicles registered in NCR districts between 2008 and 2013 are also eligible for 50% tax exemption. Which state government has the Spices Board collaborated with for sustainable agriculture promotion? Masala board ने सतत कृषि संवर्धन के लिए किस राज्य सरकार के साथ सहयोग किया है? सही answer option B Uttarakhand. Spices board जो कि Ministry of Commerce Industry Government of India के तहत आता है, इन्होंने उत्तराखंड गवर्नमेंट और हाउस ऑफ हिमालयाज के साथ हाथ मिला है ताकि सस्टेनेबल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को प्रमोट किया जा सके। यहाँ पर आपको जाना चाहिए स्पाइसेस बोर्ड का हेडक्वार्टर्स कोची में है, कई बार ये एग्जाम में पूछा जाता है। Which public sector bank has launched 8 new retail loan processing centers across various cities in India? किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ने भारत के विभिन्न शहरों में 8 नए खुदरा ऋण प्रसंस्करण केंद्र लॉन्च किए हैं? सही आंसर ऑप्शन डी है इंडियन ओवरसीज बैंक। देखिए जो पब्लिक सेक्टर लेंडर है इंडियन ओवरसीज बैंक, इसने नए retail loan processing centres launch किए हैं कई सिटीज़ में, साथ ही चेन्नई में भी किया है ताकि कस्टमर एक्सपीरियंस और सर्विस डिलीवरी इम्प्रूव हो सके। Chennai headquartered Indian Overseas Bank ने total 8 retail loan processing centres open किए हैं, एक फिजिकल सेंटर किया है चेन्नई में और 7 अदर किए हैं वर्चुअली। कहाँ कहाँ पर? बेंगलोर, कोयम्बटूर, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता, लखनऊ और मुंबई में। आपको जानना चाहिए इसके अतिरिक्त बैंक ने हेरिटेज थीम्ड एटीएम भी इनॉग्रेट किया है MGR central railway station Chennai पर, और जो विक्टोरियन एरा के रेड ब्रिक स्टेशन बिल्डिंग होती थी उसी का रेप्लिका ये एटीएम शो करता है। Ajay Kumar Srivastava MD and CEO हैं इंडियन ओवरसीज बैंक के। Which PSU delivered the survey vessel INS Nirdeshak to the Indian Navy? किस पीएसयू ने भारतीय नौसेना को सर्वेक्षण पोत आईएनएस निर्देशक सौंपा? सही आंसर ऑप्शन डी है Garden Reach Ship Builders and Engineers. Defence PSU Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited, इन्होंने सर्वे वेसल आईएनएस निर्देशक इंडियन नेवी को सौंपा है। आपको बता दें इस तरह के 4 वेसल्स बनाए जा रहे हैं जीआरएसई द्वारा, उनमें से ये दूसरा है। These are the largest survey vessels for the Indian Navy to be built in the country. 110 metres long है और ये ज्वाइन करेगा आईएनएस संधायक को, जो कि फर्स्ट सर्वे वेसल रहा है सीरीज का। टू द पॉइंट क्वेश्चन और उनके आंसर्स देख लेते हैं। What are Pusa 2090 and Pusa 44? Answer is variety of rice. Nicaragua cut diplomatic ties with which country recently? Israel. Prime Minister attended the 19th East Asia Summit in which country? Answer is Vientiane, Laos. Samsung strike was withdrawn recently. The workers were protesting in which state? Answer is Sriperumbudur plant, Tamil Nadu. Regional Labour Institute Chennai gets accredited as 6890 and Uttam by Capacity Building Commission. आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखते हैं, इनका आंसर आपको भी कमेंट बॉक्स में करना है।
Who are the Five Eye countries? Who is the foreign minister of Pakistan? Who is the top goal scorer in international football? Which country did India fight in the iconic Battle of Walong with? Bepi Colombo is a joint European Space Agency and Japan Aerospace Exploration Agency mission to which planet? देखिए क्वेश्चन ऐसे ही नहीं उठाया, ये भी क्वेश्चन करंट का है क्योंकि भारत इसको सेलिब्रेट करने वाला है इसकी एनिवर्सरी को, इस बैटल की। और ये जो फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान पूछा गया, इसलिए पूछा गया कि अभी जयशंकर जी पाकिस्तान गए थे तो वहाँ पर फॉरेन मिनिस्टर से मिले थे क्योंकि वही उनके काउंटर पार्ट हैं, तो इनसे इनकी मुलाकात हुई थी। तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। यदि एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और ये जो पहला क्वेश्चन है इसका रिलेवेंस ये है कि कनाडा ने कहा है कि हमने जो भी भारत के अगेंस्ट हमारे पास सबूत है वो हमने फाइव आई कंट्रीज़ के साथ भी शेयर किए हैं, जो मैटर चल रहा है आजकल वो। साथ ही आपको बता दें विजेता बैच जो कि बैंकिंग अवेयरनेस स्पेशल बैच है, ये हमारा कंप्लीट Available है Current Affairs Funda APP पर। Thirty video lectures plus thirty P D Fs हमने इसमें आपको प्रोवाइड कराई हैं। Complete banking awareness, Indian economy के की कंसेप्ट और इंश्योरेंस सब कुछ इसमें कवर है। केवल थ्री डबल नाइन की कॉस्ट पर एक साल की वैलिडिटी के साथ आपको ये बैच प्राप्त होता है हमारी Current Affairs Funda APP पर। यदि आप हमारी daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda APP को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। और इसमें हम आपको कैटेगरी वाइज क्विज भी प्रोवाइड करा रहे हैं, तो एक बार अगर आपने हमारे Current Affairs पढ़ लिए उनके बाद इन क्विज को अटैम्प्ट किया तो यकीन मानिए आपका Current Affairs सेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, काफ़ी अच्छा आप स्कोर कर पाएंगे अपने आने वाले एग्जाम्स में। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। कोई भी जानकारी चाहते हैं हमारे किसी भी कोर्स से संबंधित तो ये हमारा कस्टमर केयर नंबर है eight double four eight one six nine one double eight. इस पर व्हाट्सएप करें या फिर कॉल करके भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। Thank you guys.